तो भाई हम आ चुके हैं मारूति सुजुकी ए रहे न शोरूम पे जहां से हमने प्रेजा वी एकसाई अर्बैनो ली थी ठीक है और यह रहे गोतम जी तो आज हम नहीं स्विफ्ट का रिव्यू करेंगे कि कैसी एन एकस जेनरेशन स्विफ्ट जेडएकसाई प्लस मैनुवल जेडएकसाई प्लस मैनुवल है यह देखो आपने बाहर के और अंदर के फीचर्स के बारे में तो बहुत देखा होगा बट मैं आपको थोड़ा सा वह बता रहा हूं कि एक तो पहले तो इसकी की देखो यहां पे सुजुकी का यह लोगो दिया हुआ है प्लस ऐसा की सा लुक आता है और यह हाट टेक प्लैटफॉर्म के उपर बना हुआ है जो इसका बेस है पूरा इससे क्या होता है कि जो शौक लगता है गाड़ी में चलाते वक्त वो इवनली डिस्टिब्यूट होता है तो स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है गाड़ी में एक और टीम के सस्पेंशन दिये हुए जिससे क्या होता है वो काफी रेजिलियंट होते हैं रोबस्ट होते हैं और डूरेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं ठीक है तो दो टाइप के स्पेंशन लगे हुए है और प्लस भाई जो इसका इंजन है चलो इंजन के बारे में हम आपको खोलेंगे जब बताएंगे प्लस इसमें एक और फीचर दिया हुआ है जो की है और यह एक सेंसर दिया हुआ है तो की को अपनी पॉकेट में रखेंगे इसके कुछ मीटर के पास आएंगे और इसको दबाएंगे तो यह खुल जाएगा अपने आपी तो यह एक फीचर यहाँ पे cruise control का option है cruise control की एक traction control है plus यहाँ पे देखो screen पे इस तरह की color में आता है जो ब्रेजा में black and white आता है ठीक है plus इसमें 9 inch की screen दी हुई है ठीक है और wireless charger है यहाँ पे देखिए यह wireless charger है और यह gear manual है तो यह gear है यह glove box हो गए इसका में कोई screen काफी सही लगी android player है जो इसमें 9 inch की है plus seat काफी comfortable है यह cushion provide करते हैं यह चीज ठीक है और देखो rear vent दिये हुए है मैं ऐसे दिखा देता है आपको यह rear vent दिये हुए है यहाँ पे charging port दिया हुआ है ठीक है पीछे भी और headrest दिये हुए है obviously rear seats पे plus इसमें एक anti-breaking system है ABS है उसके साथ साथ इसमें electronically braking distribution technology का use किया हो गया ताकि ABS के साथ साथ जब steering ताकि lock now brake लागाते वक्त तो anti-locking braking system होता है उसके ब्रेक्ट का technology दी हुए है electronic braking distribution जिसके वज़से evenly distribute हो जाती है power electronic EBD के वज़े से इसमें यहाँ पे projector head lamp दी हो है LED ठीक है और जो base variant उसमें halogen वाले दी हो है और DRL यह रहे और indicator यहाँ पे है और fog lamp भी है यहाँ पे जो भाई इसमें electronically stability program भी दिया गया जिससे गाड़ी stable रहती है driving के थूँ hill hold assist भी दिया गया यह देखो wiper आ गया और प्लस इसमें जो rear camera है वो यहाँ पे position किया गया है logo के just नीचे और number plate यहाँ पे इसके उपर देखो कितना सही सा position किया गया इदर प्लस भाई यह next generation car है क्योंकि इसमें जो engine है इसका मैं आपको bonnet खोल के दिखा तो भाई जो इसमें engine है 3 cylinder engine है ठीक है plus Z series का engine है जो पहले shift में आता था वो K series का आता था तो यह तो यह Z series का engine है और fuel efficient है next generation future ready car है क्योंकि आगे-ागे fuel के prices बहुत बढ़ने वाले हैं तो इन्होंने क्या किया है कि पहले से ही 3 cylinder देके और company क्लेम कर रही है 25 की mileage ठीक है गाड़ियों का vibration जो noise थोड़ा साल का साथ है वो आएगा ही इसमें बिल्कुल आएगा तो और plus इसमें low emission है जो Z series का engine है 1.2 liter का है और plus इसमें low emission और mileage अच्छी खासी आपको देखने को मिल जाएगी यहाँ पर यहाँ पर जो seat दी हुए ना यहाँ पर चाइल वाली जो seat होती है वो भी अच्छी तरह से lock हो जाएगी यहाँ पर इसका boot space मैं आपको दिखा देता हूँ देखिए काफी अच्छा boot space है इस तरह से इसके dynamics हैं देखो भाई गाड़ी के अंदर भाई next generation swift का 1200 cc का engine है जो की 5700 rpm पे 60 kWh का power generate करती है और 111 nanometer का torque 4300 rpm पे generate करती है तो future ready गाड़ी है क्योंकि obviously आगया के क्या होगा कि low emission पे ज़्यादा काम होगा तो already इसने low emission प्रोवाइड कर दिया है और इसकी tail light मतलब यह boost up गाड़ी है थोड़ी सी और city rides के लिए बहुत अच्छी है तो गाड़ी की sale भी बहुत अच्छी खासी निकल रही है इवन आपको CNG में एक डेड़ लाख एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़ुरती नहीं है अगर three cylinder engine इस तरह से आ रहे हैं तो तो भाई यह था पूरा गाड़ी का review बाकी इसकी performance city के लिए काफी अच्छी है और यह low torque पे काफी अच्छा perform कर रही है गाड़ी तो भाई एक चीज़ और बतानी थी आपको सबसे important चीज़ इसमें है six share bags जो की सारे variant में आपको मिल जाएंगे तो safety point of view से और city rights point of view से और mileage के point of view से यह future ready future generation गाड़ी है और front में इसमें ventilated disc brake है और rear में वही अपना drum brakes है classic और बाकी डिक्की का rear boot space में बताऊँ तो 250 liter का आपको देखने को मिलेगा next generation swift में मेरे को तो यह value for money लगी इस range में क्योंकि CNG के लिए आपको एक डिड़ लाक और extra देना पड़ता है और उसमें features भी मदलब थोड़े से कम हो जाते है तो उस हिसाब से 3 cylinder engine अगर आप लेना चाहेंगे जो एक vibration और एक noise वाला अगर आप accept कर सकते हैं चीजों को तो आपके लिए यह गाड़ी सही है तो यही था भाई हमारी तरफ से review बाकि आप बताइए comment में कि आपको यह गाड़ी कैसी लेगी